नमस्कार, मैं Sushil Mohapatra. पहले भी कई बार हम लोग आपके सामने आए हैं और कैसे डिजिटल फ्रॉड होता है उसके बारे में बताए हैं। और आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने बताया था कि कैसे फ्रॉड कस्टम और एक्साइज अफसर जो है वो लोगों को ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं। इसके बाद हमने बताया था कि कैसे फर्जी बिजली बिल के नाम पर कॉल आते हैं, मैसेज आते हैं, फिर आपके डिटेल लिया जाता है और आपके बैंक अकाउंट अकाउंट से फिर पैसा जो है वो गायब हो जाते हैं। अब देखिए एक और फ्रॉड आया है कि बिना ओटीपी से भी आपकी अकाउंट से पैसा गायब हो सकता है और जो फ्रॉड हैं वो आपके अकाउंट से पैसा अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। आपने देखा होगा कई बार आपके पास ये मैसेज आता है कि आप अपना ओटीपी जो है वो कभी भी दूसरे के साथ शेयर मत कीजिए, लेकिन आजकल ऐसा भी हो रहा है कि बिना ओटीपी शेयर करते हुए भी आपका अकाउंट से पैसा निकल रहा है। और ये सबसे एक बड़ी केस अभी कुछ दिन पहले दिल्ली में हुआ है, जहां पे एक बिजनेसमैन के अकाउंट से 50 लाख रुपया गायब हो गए और बिजनेसमैन का कहना है कि वो ओटीपी किसी के साथ शेयर नहीं किए थे, बल्कि उनके पास कुछ मिस कॉल आए थे, लगातार मिस कॉल आ रहे थे और एक बार वो मिस कॉल जो है कॉल को एक बार रिसीव किए थे, लेकिन दूसरी तरफ से कोई आवाज़ नहीं आ रहा था और फिर कुछ समय के अंदर उनके अकाउंट से पैसा जो है वो ट्रांसफ़र हो गए और उनके पास ना कोई ओटीपी आया था, ना ही वो अपनी ओटीपी किसी से शेयर किए थे। तो ये सबसे बड़ी बात है। जब ये केस हुआ तो पुलिस का कहना है कि ये जामतारा जो इलाका है झारखंड में, हो सकता है वहां पर जो फ्रॉड सब हैं वहां से ये हुआ होगा, क्योंकि जामतारा जो है वो भारत का साइबर फ्रॉड कैपिटल माना जाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा साइबर फ्रॉड जो है आ, उसी इलाके से होते हैं, वहीं से कॉल आते हैं, उसी आसपास की जो जंगल हैं वहीं पे फ्रॉड सब जो है वो रहते हैं और वहीं से वो लोगों को कॉल करते हैं और आपके साथ जो है फ्रॉड करते हैं। तो सबसे बड़ी सवाल है जो आज हम आपके सामने आपको बताने आए हैं ये है कि अगर आपने ओटीपी शेयर नहीं किया है तो फिर आपके अकाउंट से पैसा कैसे गया, क्या ऐसा हुआ कि आपके अकाउंट से पैसा चला गया। तो अब कुछ एक्सपर्ट का कहना है कि ये SIM Swapping भी हो सकता है। क्या होता है सिम स्वैपिंग? क्या आप जानते हैं कि सिम स्वैपिंग क्या है? आप शायद नहीं जानते होंगे। सिम स्वैपिंग क्या होता है कि मान लीजिए आपका जो सिम है वो किसी दूसरे के पास, किसी दूसरे के मोबाइल में एक्टिवेट हो जाता है। उसके लिए क्या करना पड़ता है? क्या कोई दूसरा आपके सिम को अपनी मोबाइल में एक्टिवेट कर सकता है? जरूर कर सकता है। उसके लिए क्या करना करना पड़ेगा? उसके लिए यही करना होता है कि उसके पास आपके बारे में डिटेल होना चाहिए। आप कौन हैं, आपका क्या नंबर है, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, आप माताजी का नाम क्या है, आपका ईमेल आईडी क्या है, ऐसे कई सारे डिटेल जब उनके पास होते हैं तो वो कोशिश करते हैं कि आपके जो सिम है उसको स्वैप करने के लिए, मतलब अपने मोबाइल में उसको एक्टिवेट करने के लिए। तो इस केस में भी यही कहा जा रहा है, हो सकता है कि SIM Swapping के जरिए ये पैसा जो है वो अकाउंट से उठाया गया है। कैसे होता है? मान लीजिए कि कोई आपका पूरी जानकारी ले लिया है और उसको पता है कि आपका नाम क्या है और आपका डिटेल सब क्या है, तो वो क्या करता है कि आपकी नंबर जो है अपने मोबाइल में एक्टिवेट करता है। वो कैसे करता है? वो एक नया सिम लेता है और इसके बाद वो जो आपके आ, आ, जो सिम के जो कंपनी है, मान लीजिए आइडिया, वोडाफोन आइडिया हो गया, एयरटेल हो गया, जियो हो गया और कोई भी कंपनी हो गया, वहाँ के कस्टमर सर्विस जो नंबर है उस पर फ़ोन करता है और उसके बाद वो कहता है कि मेरा जो सिम है वो चोरी हो गया, मतलब मैं ओरिजिनल आपका कस्टमर हूँ और मेरा सिम चोरी हो गया है या मेरा सिम खराब हो गया है, तो मैं उसको एक्टिवेट, दूसरा सिम एक्टिवेट करना चाहता हूँ। तो उस पर उसको कई सवाल पूछते हैं, वो पूछते होंगे कि हाँ ठीक है, आपका नाम बताइए, आपका एड्रेस बताइए, आपका माताजी का नाम बताइए, आपका डेट ऑफ बर्थ बताइए और आपका एड्रेस, ईमेल आईडी बताइए। तो जब उनके पास ये सब डिटेल होता है और जब वो कस्टमर अफसर को अगर वो कॉन्फिडेंस में ले जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि वो सिम एक्टिवेट हो जाता है। तो उस फ्रॉड के मोबाइल में जब वो सिम एक्टिवेट हो जाता है, आपका जो सिम है वो फिर काम नहीं करता है, उसमें ना मैसेज आते हैं ना उसमें कॉल आते हैं। तो थोड़ी समय के लिए उनको बस थोड़ा सा आधा घंटा समय चाहिए। आपको जब तक लगे कि आपका सिम हैक हो गया है तब तक वो आपके अकाउंट से पैसा जो है वो निकाल लेते हैं, क्योंकि जब वो OTP आता है और बहुत कुछ वो लोग सेटअप करते हैं और उसके लिए जो OTP सब आता है वो उस नंबर पे आता है जो नंबर फ्रॉड के पास, पास है। जो नंबर एक्टिवेट फ्रॉड के मोबाइल में हुआ है वो आपके पास नहीं आता, आपको पता नहीं चलता कि आपके पास OTP आया है। तो इसीलिए जब ऐसा होता है तो इसी तरह भी पैसे निकाले जाते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इस तरह पैसे निकाले जा रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि इसके बारे में तो आपको पता ही नहीं है, आप तो जानते ही नहीं, क्योंकि आपने तो किसी के साथ जो है OTP शेयर ही नहीं किया है, तो फिर इसमें क्या हो सकता है? तो हमेशा ये कोशिश कीजिए। कई बार ऐसा होता है कि आप क्या करते हैं, आपका मोबाइल का पिन भी सेटअप करते हैं, क्योंकि मोबाइल जो है उसको खोलने के लिए, उसको मोबाइल से के अंदर जाने के लिए आप पिन भी सेटअप करते हैं। तो हमेशा ये कोशिश कीजिए कि आप कोई एक स्ट्रॉन्ग पिन दे, कि कई बार होता है लोग क्या करते हैं कि याद रखने के लिए वो आ, जैसे अपना डेट ऑफ बर्थ है उसको भी पिन आ, के रूप में इस्तेमाल कर लेते हैं। उनको लगता है कि तो मेरा डेट ऑफ बर्थ है, इसी को मैं पिन बना देता हूं क्योंकि आसानी से ये याद रह जाएगा। लेकिन क्या होता है कि आपकी डेट ऑफ बर्थ जब वो फ्रॉड को पता ही चल जाता है, सब कुछ जब उसके आ, पास है, आपकी डिटेल है, तो आराम से आपकी मोबाइल का जो पूरी इंफॉर्मेशन है उसको वो ले सकता है और इसके साथ साथ वो आपकी बैंक अकाउंट तक पहुंच सकता है, आपके पेटीएम तक पहुंच सकता है, आपका यूपीआई तक पहुंच सकता है और इसके साथ साथ वो आपकी अकाउंट से जो है पैसे को जो है वो अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकता है। दूसरी बात है, कई बार होता है कि हम लोग अपने फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और टिकटॉक कई जगह क्या करते हैं ना, अपनी पूरी जो डिटेल है उसको शेयर करते हैं। आपके नाम के साथ साथ आप डेट ऑफ बर्थ भी शेयर करते हैं, कई बार लोग को अपनी ईमेल आईडी भी शेयर करते हैं और सोशल सोशल अकाउंट पर अपने आप आपका जो एड्रेस है उसको भी शेयर करते हैं। तो जब पूरा डिटेल आप कहीं पर शेयर करते हैं पब्लिक प्लेस में आप, आप या सोशल अकाउंट में, वहाँ पर भी ये जो है डिटेल फ्रॉड के पास भी पहुंच जाता है। जब कभी भी फ्रॉड को ऐसा डिटेल मिलता है तो हमेशा ये यही कोशिश करते हैं किसी तरह से जो है आपके साथ फ्रॉड करे। जैसे मैंने बताया बिजनेसमैन के साथ हुआ, इसने तो आपने डिटेल किसी को दिया नहीं होगा, लेकिन कैसे हुआ ना, कहीं ना कहीं इन लोगों ने अपने डिटेल कभी किसी के साथ शेयर किया होगा, जिसके बाद उनके साथ ये धोखा हुआ। इसीलिए आप लोग कभी भी अपना जो पर्सनल डिटेल है उसको कहीं पब्लिक प्लेस में ऐसे शेयर मत कीजिए। अगर आप करेंगे तो उसमें क्या होगा ना, आपके साथ धोखा हो सकता है। और हमेशा आप अपने जो पिन हो या पासवर्ड हो उसको बदलते रहिए बीच बीच में, अगर आपको लगता है, क्योंकि कई दिनों तक होता है कि लोग क्या करते हैं अपने पासवर्ड और पिन को बदलते ही नहीं, उनको लगता है नहीं यही तो मुझे याद है और इसी को मैं जो है पासवर्ड के रूप में बहुत दिन तक रखना चाहूँगा। लेकिन जब आप ऐसा करते हैं तो ये आपके साथ भी धोखा हो सकता है। और हमेशा ये आप कोशिश कीजिए कि एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाए, ऐसा पासवर्ड बनाए जिसे जो है वो फ्रॉड को उसके बारे में पता ना चले। कई बार लोग जो है ना अपने नाम से या डेट ऑफ बर्थ से पासवर्ड बना लेते हैं, अपनी माताजी के नाम से पासवर्ड बना लेते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ये उनको याद रहेगा। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको जो है स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखना चाहिए और उसके साथ साथ आपका पासवर्ड जो हो वो बीच बीच में आपको बदलना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपका जो है डेटा हैक होने की चांस रहेगा और अगर डेटा हैक हो जाता है उसके साथ आपके साथ जो है वो आपके अकाउंट अभी हैक हो सकता है और अकाउंट से पैसा जो है वो दूसरे के अकाउंट से अकाउंट पर जा सकता है। और टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन जो है वो आ, आ, आप एक्टिवेट के लिए करिए, लेकिन उसको हमेशा ये मत आ, सोचिए कि टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के लिए कई बार होता है वो आपके जरिए आप उसको परमिशन भी दे सकते हैं और मैसेज के जरिए जो एक टेक्स्ट मैसेज में एक कोड आता है उसमें भी देते हैं। तो ये चीज चीज को हमेशा आप ये ऑप्शन मत रखिए, क्योंकि अगर आपने टेक्स्ट मैसेज रखा है तो आप मान लीजिए अगर आपकी जो सिम है वो स्वैप हो गया, कोई दूसरे किसी के पास, जैसे मैंने बताया उसकी मोबाइल में एक्टिवेट हो गया, तो टेक्स्ट मैसेज तो उसी के पास जाएगा, तो वो उसी आ, जो कोड उसके पास आएगा उसका इस्तेमाल करते हुए वो जो है आपके साथ फ्रॉड कर सकता है। तो इसीलिए ये सब हम आपके आ, सामने ये सब लेकर इसीलिए आए थे क्योंकि आजकल जो है बहुत ज़्यादा फ्रॉड हो रहे हैं, आपको पता ही नहीं चलता कि आपके साथ क्या हो रहा है, क्योंकि आप सोचने से पहले आपके अकाउंट से पैसा जो है निकाल लिए जाते हैं। आपको जब लग भी जाता है कि आपके साथ कुछ जो है हैक हो गया है, आप जब तक फ़ोन करते हैं तब तक पता चलता है कि आपके अकाउंट से जो है पैसा निकल गए हैं। तो इसीलिए आप हमेशा सतर्क रहिए और जितना आप अपने पासवर्ड हो, लॉगिन आईडी हो, जितना स्ट्रांग आप बना सकते उसको बनाइए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये नुकसान जो है वो आपके साथ ही होगा, दूसरों के साथ नहीं होगा। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।